Hey what's up guys, welcome to my channel and I am back with a new video दोस्तो आप अगर डिसेजन लिया है कि 2022 के अंदर कोई बाजेट स्मार्टफोन प्रचेस करेंगे और वो भी आपको काफी पावरफूल और गेमिंग स्मार्टफोन जाएए तो आपके लिए Redmi Note 12 सीरीज सबसे बेस्ट आप्सेन हो सकता है दोस्तो इंडियार मार्केट पे बाजिट फ्रेंज पे जो भी स्मार्टफोन बिकते हैं उनमें से 60% Redmi की स्मार्टफोन होते हैं क्योंकि Redmi एक ऐसा ब्रैंड है जो सबसे पहले कम कीमेट पे अच्चा स्पेसिफिकसंस बहला स्मार्टफोन मार्केट पे लेके आया था और आज भी उसी स्ट्रेटेजी को फालो करते हैं और कम से कम कीमेट पे सबसे बेस्ट पॉसिबल स्पेसिफिकसंस डालते हैं जो आपको कोई और कमपनी देने की बारे में सोच भी नहीं पाता होगा और दोस्तो आप भी अगर रेडमी का कोई स्मार्टफोन इस्तमाल करते हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं So leak information की सबसे Redmi Note 12 Pro model पे आपको Mediatek का Diamond City 1000 चीपसेट देखने को मिलेगा जो काफी latest and powerful 5G चीपसेट वाना जाता है और यह जो Redmi Note 12 Ultra model है यहाँ पे आपको कोई Mediatek का चीपसेट नहीं Snapdragon का latest mid-range Snapdragon 765G देखने को मिलेगा जो काफी powerful and gaming 5G चीपसेट में से एक है Overall performance wise यह सीरीच काफी powerful है और यहाँ पे आपको काफी प्याथर gaming and multitasking experience मिलेगा और इसमें जो camera experience है वह भी आपको काफी powerful मिलेगा और RAM और internet storage की बात किया जाए तो Redmi Note 12 Ultra model पे आपको 6GB की base variant के साथ में 64GB and 128GB storage मिलेगा और यहाँ पे 8GB के साथ में 128GB and 256GB option भी मिलेगा आप अगर gamer है और आप काफी जादा game खेलते या multitasking काम काफी बहतर तरीके से करना चाहते है तो यह जो Redmi Note 12 series है यहाँ पे आपको काफी बहतर performance मिलेगा जो आप सैद Redmi की इसी phone पे ही पाएंगे तो यहाँ पे आप अगर Redmi Note 12 Ultra Series की battery की बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको 6000mAh का huge battery capacity मिलेगा जो एक दिन की battery backup आपको आराम से दे देगा और यह 120W charger के साथ में आएगा यहाँ पे इस पर latest MIUI 13.1 user interface देखने को मिलेगा जो latest Android 12.0 की उपर run करती है जो काफी smoothly and काफी powerful user interface है और यहाँ पे battery consumption को काफी बहतरिन तरीके से manage भी करता है तो overall Redmi Note 12 Ultra और Redmi Note 12 Series budget segment के अंदर काफी powerful package होने जा रहा है जहाँ आपको सभी धमा कदर features काफी affordable segment के अंदर मिलेगा तो आप channel को subscribe कर दीजिए और bell icon को press कर दीजिए तकि इसकी बारे में जो भी नया update आएगा और जो भी नया news आएगा वो आपको मैं सबसे पहले inform कर पा हूँ तकि आप इस device की बारे में सभी report और सभी news सबसे पहले जान सके So let me know your thoughts on this and I will see you guys tomorrow, peace out